पोलंग रेडी फड़ी मार्केट भाजपा नगर परिशद द्वारा बनाई गई थी लेकिन बर्षों बीड जाने के बाद भी अभी तक यह मार्केट अधूरी है और जिनके लिए यह मार्केट बनाई गई थी वो उसी मार्केट के बाहर बैठ कर सब्स यह फल बेच रहे हैं भाजपा नगर परिशद ने इन बात व्यक्तियों को भरोसा जताया था कि उन्हें जल्ग दुकाने दे दी जाएंगी लेकिन वो समय पर दुकाने नहीं दे पाए और इस मार्केट का कारियर काफी समय तक बन रहा अब नगर निगम की मेर पूलन ब्रोगर दिप्टी मेर र आशा जदाई जा रही है कि जल्दी दुकाने पात नाविकों को सौंप दी जाएंगी जैसे कि वेंडर मार्केट काफी समय से पैंडिंग पड़ी थी पिछले हाउस की है इसमें कोई कारवाई नहीं हुई जी के स्ट्रक्चर खड़ा कर दिया था और जो दुकाने थी वो हुए तकरीबन जहां वहाँ 9% काम हो चुका है सिर्फ 10% हमारा काम पेंडिंग है कि हमने चारो तरफ खिड़कियों का प्राधण किया है एंटरस भी हमने दोनों तरफ रखी हुई है तीनों तरफ रख दिया है में एंटरस तो ही थी उसमें और साइडों पे हमने उसको खो तो जैसे एक एंट्रस थी तो काफी दिक्कत हो जानी थी तो इसलिए हमने चारों तरफ उसकी एंट्रस रखी है और साथ में हमने ट्वालेट का भी बोला है कि ट्वालेट वहां लेडिस और जैन्स ट्वालेट बनाए जाए और उसका भी काम अती शिगर कंप्लीट किया और बाकी अंदर की कंप्लीशन तकरीवन कंप्लीट हो चुकी है और थोड़ा ट्वालेट का काम बचा है हमनी चाहते कि आधी धूरी कोई भी काम हो आधा धूरा सोंपा जाए हम चाहते हैं चाहिए दस दिन लेट हो जाए काम उनको प्रोपर मिलें कि उनको कोई दिक्कत न करेंगे इसके इलावा जो हमारे पास लोकल लोकालिटी के लोग हैं जो कुछ लोग तो यसे हैं कि बाहर से आते हैं सीजर लगाते हैं चले जाते हैं तो एक सर्वे करवाया जाएगा उसके दुरान जो यहां के 40-45 साल से पुराने रहते हैं जैसे स्लोगडे से थे उन वह भी की बंदा बैठके वहां रेडी लगाए इस वह अपनी सब्जी लगाएं वह हमने स्तारा के सारा वार्डो में हमारा मीटिंग में भी डिसकस हुआ था तो चर्चा प्राग कि यह हुआ था कि जहां हमारी निगम की प्रोपर्टी होगी वहां तीन तीन चार चर करके इनको ब कालन करें हम सभी मिलकर करोना को हरा सकते हैं इस संकर्टाल में कॉंग्रिस और मैं सदैव आपके साथ हैं डट कर मकाबला करें घवराएं नहीं